Hi guys, I hope you all are doing great. हम लोग बात करें हमारे daily current affairs सेशन की, जो सुबह चार बजे अवेलेबल हो जाता है हमारे दोनों चैनल्स Pinnacle और फ्रंटियर आईएएस पर। आज की तारीख है 17 अगस्त 2022। दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं S S C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम। साथ ही साथ for daily videos, PDF and monthly magazine आप हमारे टेलीग्राम हैंडल्स फ्रंटियर आईएएस और S S C G L Pinnacle online को ज्वाइन जरूर करें। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। मैंने आपसे पहला क्वेश्चन पूछा था कि ए I double F पुरुष फुटबॉलर ऑफ द ईयर किसे चुना गया है? करेक्ट आंसर था सुनील छेत्री। और दूसरा क्वेश्चन पूछा था कि अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? इसका करेक्ट आंसर था 12 अगस्त। स्टार्ट करेंगे, फर्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश के झालबुक वेटलैंड कंजर्वेशन रिजर्व को एक नए रामसर स्थल के रूप में नामित किया गया है? करेक्ट आंसर है जम्मू और कश्मीर। डिटेल्स देख लो। तो रामसर साइटों की सूची में तो रामसर साइटों की सूची में भारतीय आर्द्र भूमि की कुल संख्या 75 तक पहुंच गई है। 11 नए स्थलों में तमिलनाडु में 4, ओडिशा में 3, जम्मू और कश्मीर में 2, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र प्रत्येक में एक शामिल है। तमिलनाडु में रामसर साइटों की अधिकतम संख्या 14 है, इसके बाद उत्तर प्रदेश 10 पर है। तो 11 इंडियन वेटलैंड्स जिन्हें नए रामसर साइट्स में डेजिग्नेट किया गया है उनके नाम है तंपारा झील ओडिशा, हीराकुंड जलाशय ओडिशा, अंचुपा झील ओडिशा, यशवंत सागर मध्य प्रदेश, चित्रांगुडी पक्षी अभ्यारण्य तमिलनाडु, सुचिंद्रम थेरूर वेटलैंड कॉम्प्लेक्स तमिलनाडु, वडुवूर पक्षी अभ्यारण्य तमिलनाडु, कांजीरकुलम पक्षी अभ्यारण्य तमिलनाडु, Thane creek Maharashtra, Haigam wetland conservation reserve और Shalbuk wetland conservation reserve Jammu और कश्मीर। बात करें यहाँ पर जम्मू और कश्मीर की तो इसके लेफ्टिनेंट गवर्नर है मनोज सिन्हा, लद्दाख के लेफ्टिनेंट गवर्नर है आर के माथुर। नेक्स्ट देखो, निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय संस्थान यूनेस्को किंग सेजोंग साक्षरता पुरस्कार 2022 के विजेताओं में से एक है? करेक्ट आंसर है कलिंग सामाजिक विज्ञान संस्थान भुवनेश्वर। डिटेल्स देख लो। तो कलिंग सामाजिक विज्ञान संस्थान भुवनेश्वर यूनेस्को किंग सेजोंग साक्षरता पुरस्कार 2022 के विजेताओं में से एक है। कलिंग सामाजिक विज्ञान संस्थान को मातृभाषा आधारित बहुभाषी शिक्षा कार्यक्रम यानी mother tongue based multilingual education programme के लिए सम्मानित किया जाएगा। कलिंग सामाजिक विज्ञान संस्थान आदिवासियों के लिए विश्व का सबसे बड़ा आवासीय संस्थान है।
यह 1993 में एक आवासीय आदिवासी स्कूल के रूप में शुरू हुआ और 2017 में एक डीम टू बी विश्वविद्यालय बन गया। बात करें यहाँ पर उड़ीसा की तो इसकी वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में आता है सन टेम्पल कोणार्क, डैम्स और रिवर्स में आता है Hirakud dam Mahanadi, Indravati dam Indravati. National parks में आता है Bhitarkanika national park, Simlipal national park, famous lake में आता है चिलिका लेक। ओडिशा की कैपिटल है भुवनेश्वर, गवर्नर है गणेशी लाल, चीफ मिनिस्टर नवीन पटनायक। नेक्स्ट देखो, किस राज्य के अगस्त्य मलाई हाथी रिजर्व को भारत के इकतीसवें हाथी रिजर्व के रूप में अधिसूचित किया गया है? इसका करेक्ट आंसर है तमिलनाडु। डिटेल्स देख लो। तो केंद्र सरकार ने अगस्त्यमलाई हाथी रिजर्व कन्याकुमारी और तिरुनेलवेली तमिलनाडु को भारत का इकतीसवां हाथी रिजर्व अधिसूचित किया है। यह तमिलनाडु का पांचवा हाथी रिजर्व होगा। अगस्त्यमलाई बायोस्फीयर रिजर्व यह क्षेत्र पश्चिमी घाट के सबसे दक्षिणी छोर पर स्थित है और केरल और तमिलनाडु में फैला हुआ है और 3500 वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र को कवर करता है। बात करें यहाँ पर तमिलनाडु की तो इसकी वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में आता है monuments at Mahabalipuram, Chola temples, Nilgiri mountain, railway line. National park में आता है Indira Gandhi national park, Mudumalai national park, Gulf Mannar marine national park. Tamil Nadu की कैपिटल है चेन्नई, गवर्नर है आर एन रवि, सीएम है एम के स्टालिन। नेक्स्ट देखो, राकेश झुनझुनवाला जिनका हाल ही में निधन हो गया, वह एक प्रसिद्ध डैश थे। करेक्ट आंसर है शेयर बाजार निवेशक यानी स्टॉक मार्केट इन्वेस्टर। डिटेल्स देख लो। तो राकेश झुनझुनवाला का हाल ही में 14 अगस्त 2022 को निधन हो गया। उन्होंने हाल ही में अकासा एयर लॉन्च किया। वह शेयर बाजार के निवेशक थे। उन्हें भारत के वारेन बफेट के नाम से जाना जाता है। उन्हें भारत का बिग बुल भी कहा जाता है। अकासा एयरलाइन ने अगस्त 2022 में मुंबई से अहमदाबाद के लिए पहली उड़ान के साथ व्यावसायिक परिचालन शुरू किया। नेक्स्ट देखो, पैरा कैनो की विश्व चैंपियनशिप में भारत के लिए पहला पदक किसने जीता है? करेक्ट आंसर है पूजा ओझा। डिटेल्स देख लो। तो भारत की पूजा ओझा ने हेलीफैक्स कनाडा में 2022 आईसीएफ कैनो स्प्रिंट विश्व चैंपियनशिप में रजत पदक जीता। पैरा कैनो की विश्व चैंपियनशिप में भारत के लिए यह पहला पदक है। पूजा राष्ट्र चैंपियनशिप में छह बार स्वर्ण पदक विजेता हैं और विश्व के लिए क्वालिफाई करने वाली भारत की पहली महिला हैं। नेक्स्ट देखो, आयुष मंत्रालय और इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने डैश वर्षों की अवधि के लिए आयुष ग्रिड परियोजना के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। इसका करेक्ट आंसर है तीन साल। डिटेल्स देख लो। तो आयुष मंत्रालय और इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने आयुष ग्रिड परियोजना के लिए एक समझौता ज्ञापन एमओयू पर हस्ताक्षर किए।
एमओयू के एक हिस्से के रूप में माइटी आयुष मंत्रालय को तीन साल की अवधि के लिए आयुष क्षेत्र को डिजिटल बनाने के लिए तकनीकी सहायता प्रदान करेगा। यह समझौता ज्ञापन 2019 में हस्ताक्षरित एक समझौता ज्ञापन की निरंतरता है। दोनों मंत्रालय एक साथ काम करना जारी रखेंगे। आयुष ग्रिड परियोजना को आयुष मंत्रालय द्वारा 2018 में IT क्षेत्र के लिए एक रीढ़ यानी बैकबोन बनाने के लिए लॉन्च किया गया था। नेक्स्ट देखो, WHO ने किस वायरस के वेरिएंट के लिए नए नामों क्लैड वन, क्लैड टू की घोषणा की है? करेक्ट आंसर है मंकी पॉक्स। डिटेल्स देख लो। तो WHO ने प्रचलन में मंकी पॉक्स वायरस के वेरिएंट के लिए नए नामों की घोषणा की, क्लैड वन, क्लैड टू। विशेषज्ञ अब मध्य अफ्रीका में पूर्व कांगो बेसिन क्लैड को क्लैड वन और पूर्व पश्चिम अफ्रीकी क्लैड को क्लैड टू के रूप में संदर्भित करेंगे। क्लैड टू के दो प्रकार, क्लैड टू ए और क्लैड टू बी, जिनमें से क्लैड टू बी 2022 के प्रकोप के दौरान वेरिएंट का प्रमुख समूह था। वैश्विक स्वास्थ्य एजेंसी ने कहा कि क्लैड के लिए नए नामों का तुरंत इस्तेमाल किया जाना चाहिए। मंकी पॉक्स वायरस का नाम तब रखा गया था जब इसे पहली बार 1958 में खोजा गया था। नेक्स्ट देखो, हाल ही में फीफा द्वारा किस देश के फुटबॉल महासंघ को तत्काल प्रभाव से निलंबित कर दिया गया है? करेक्ट आंसर है भारत। डिटेल्स देख लो। तो फीफा ने 15 अगस्त को भारतीय फुटबॉल महासंघ को तीसरे पक्ष के अनुचित प्रभाव के कारण तत्काल प्रभाव से निलंबित कर दिया, जिससे अक्टूबर में अंडर 17 महिला विश्व कप के देश के मंचन को खतरे में डाल दिया गया। विश्व फुटबॉल के शासी निकाय ने उल्लंघन को फीफा कानून का गंभीर उल्लंघन कहा। यह पहली बार है जब फीफा ने अपने 85 साल के इतिहास में अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ पर प्रतिबंध लगाया है। नेक्स्ट देखो, फेशियल रिकॉग्निशन यानी चेहरे की पहचान प्रौद्योगिकी पर आधारित डीजी यात्रा पहल किस भारतीय हवाई अड्डे पर शुरू किया गया है? इसका करेक्ट आंसर है दिल्ली अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे। डिटेल्स देख लो। तो जीएमआर द्वारा संचालित दिल्ली अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे लिमिटेड ने डीजी यात्रा पहल के सॉफ्ट लॉन्च की घोषणा की। डीजी यात्रा चेहरे की पहचान तकनीक पर आधारित यात्री प्रसंस्करण प्रणाली दिल्ली हवाई अड्डे पर शुरू की गई है और हवाई अड्डे के टर्मिनल थ्री पर आवश्यक बुनियादी ढांचा स्थापित किया गया है। डीजी यात्रा में यात्रियों को कागज रहित और संपर्क रहित प्रक्रिया के माध्यम से हवाई अड्डे पर विभिन्न चौकियों से गुजरने की परिकल्पना की गई है। लास्ट क्वेश्चन देख लो आज के सेशन के लिए। पीएम मोदी ने पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस पर पंच प्रण की घोषणा की है। इसमें निम्नलिखित में से कौन सा शामिल है? करेक्ट आंसर है उपरोक्त सभी, यानी नागरिकों के कर्तव्यों को ईमानदारी से पूरा करना, एकता एवं एकजुटता और गुलामी के हर अंश से मुक्ति। डिटेल्स देख लो। तो अगले 25 वर्षों में एक विकसित भारत सुनिश्चित करने के लिए स्वतंत्रता दिवस पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पंच प्रण यानी पांच संकल्प की घोषणा की। उन्होंने 2047 तक भारत की स्वतंत्रता शताब्दी पर देश के लिए स्वतंत्रता सेनानियों के सपने को पूरा करने के लिए पंच प्रण पेश किए, जिनमें शामिल है विकसित भारत, गुलामी के हर अंश से मुक्ति, विरासत पर गर्व, एकता एवं एकजुटता और नागरिकों का कर्तव्य। क्विकली बात कर लेते हैं आज के सेशन की समरी की। तो जम्मू और कश्मीर के शालबुग वेटलैंड कंजर्वेशन रिजर्व को रामसर साइट में शामिल किया गया है। UNESCO King Sejong literacy prize 2022 का विजेता है Kalinga institute of social sciences Bhubaneswar. Tamil Nadu के अगस्त्यमलाई एलिफेंट रिजर्व को भारत का इकतीसवां हाथी रिजर्व अधिसूचित किया गया है। राकेश झुंझुनवाला पास्ड अवे, वो एक स्टॉक मार्केट इन्वेस्टर थे। पैरा कैनो की वर्ल्ड चैंपियनशिप में फर्स्ट एवर मेडल हासिल किया पूजा ओझा ने। आयुष ग्रिड प्रोजेक्ट के लिए मिनिस्ट्री ऑफ आयुष और माइटी ने तीन साल का एमओयू साइन किया। डब्ल्यू एच ओ ने मंकी पॉक्स के न्यू वेरिएंट्स का नाम रखा है क्लैड वन और क्लैड टू। फीफा ने इंडिया को सस्पेंड कर दिया है। डीजी यात्रा इनिशिएटिव दिल्ली इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर शुरू किया गया और सेवेंटी फिफ्थ इंडिपेंडेंस डे पर पंच प्रण की घोषणा की गई। इसमें शामिल है developed India, removing colonial mindset, taking pride in our legacy, strength of unity और duties of citizens with honesty. बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर द डे की। आपका पहला क्वेश्चन है, सरकार ने अटल पेंशन योजना के नियमों में बदलाव किया है, योजना किस वर्ष शुरू की गई थी? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, विश्व अंगदान दिवस कब मनाया जाता है? दोनों क्वेश्चंस हमारे प्रीवियस सेशन से हैं, इनके आंसर नहीं आएगा तो उनको चेक कर लेना। दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों वेबसाइट्स और टेलीग्राम हैंडल्स को ज्वाइन जरूर करना है। Thank you so much. I see you in my next session.